नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 40 इयर्स है और ये विदेश में रह रहे। इस पाम को देखें तो इनकी धन रेखा पर जो अभी तक ये डिजर्व कर रहे वो चीज़ इनको अभी तक मिली नहीं होगी, पर आगे अच्छी खासी इनको समृद्धि और सफलता हाथ में शो हो रही है, क्योंकि काफ़ी सुंदर आगे चलकर धन रेखा इनकी हो रही है। अब वो कैसे कैसे इनके जीवन में क्या क्या चीज़ें होगी वो जब धन रेखा पर आएंगे तब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर एक धनुष आकार शेप बन रहा है, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर भी स्पेस ज़्यादा है तो आम लोगों से ज़्यादा ये लोग संपन्न होते हैं। ये पाम पूरा स्क्वायरिश है, ऐसे लोगों को रेगिस्तान में भी भेज दो तो वहाँ से भी मीठा पानी निकाल के लाए, इतने मेहनती होते। और एक और खासियत होती है, कम नफ़े में काम करना इनको पसंद नहीं आता। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता होगा, और सेकंड फैलेंज भी व्यवस्थित है तो जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, और जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। और इतना मांसल भी नहीं है तो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर भी व्यक्ति का होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी, प्लस सारे फैलेंस सपाट है तो बिजनेस माइंडेड व्यक्ति होता है। और फर्स्ट उंगली बेंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है, और सूर्य की उंगली काफ़ी बड़ी है। ऐसे लोग कितने भी दुखी हो जीवन को जीते हैं, चाहे पैसा कम हो ज़्यादा हो, ये इनकी सबसे बड़ी खासियत होती है। और दूसरी खासियत होती है हिम्मती स्वभाव, जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। छोटी उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। बुध पर्वत पर जब किसी व्यक्ति के हाथ में इतनी बड़ी रेखाएं दिखे तो उसे आंख मूंद के कह दो, बुढ़ापे तक आप अच्छे खासे समृद्ध बनोगे। ये इतनी बेस्ट साइन है। और बुध पर्वत जिसका अच्छा होता है उसकी भाषा की पकड़ अच्छी होती है, सुंदर होता है, बिजनेस माइंडेड होता है। बेसिक अगर कॉमर्स और आर्ट्स का भी स्टूडेंट रहा तो बेसिक समझ इनमें अच्छी खासी रहती है।
साइंस और टेक्नोलॉजी की। अब sun mount पर देखो, एक बढ़िया सा स्टार बना हुआ है। ये एक रेखा गई, एक रेखा ने यहाँ पर काटा और ये एक और रेखा आई। बढ़िया सा स्टार इनके हाथ में बना है। ये बहुत बड़ी साइन है। ऐसे लोगों को फेम और पैसा दोनों मिलता है, तो ये बेस्ट चीज़ है इनके हाथ में। और मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी है, एक से अधिक प्रॉपर्टी अपने जीवन में खरीदेंगे या निर्माण करेंगे। पर इतना बड़ा स्टार बहुत बड़ा खेल करता है, बहुत ज़्यादा यश मिलता है और पैसा भी अच्छा मिलता है। यहाँ पर विद्या रेखा भी बनी हुई है। ये रेखा वाला व्यक्ति बहुत ज़्यादा बेसिक नॉलेज वाला होता है। और ये रेखा भी मैंने जब से पामिस्ट्री चैनल चालू की है तब से कई लोग संपर्क में आए और ज़्यादातर सक्सेसफुल इंसानों के हाथों में ये रेखा देखी। तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे जीवन आगे बढ़ेगा ज़्यादा लोग इनको पूछ पूछ कर काम करेंगे। एक अगर ये शुक्र वलय होगा तो तो ये हंड्रेड परसेंट काफ़ी संपन्नता वाले इंसान होंगे, यानी जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है। पर ये रेखा इतनी लाइट है कि समझ में नहीं आ रही, और ये स्टार का संयोजन, तो ये हंड्रेड परसेंट अति संपन्नता का निशानी है। पर ये शुक्र वलय इतनी अच्छी तरह से एक आभास सा होता है तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है लाइट सा है। अगर जन्म लेते ही परिवार संपन्न बना होगा, एक और निशानी है परिवार संपन्न की, यहाँ पर मैंने स्क्वायर साइन भी देखी है, ये पुश्तैनी जमीन जायदाद का इशारा देती है। यहाँ पर देखे थोड़ा सा उभार है, तो ऐसे लोगों को सुबह उठना अच्छा नहीं लगता, पर जैसे ही आंखें खुल जाती है उसके बाद व्यक्ति एक्टिव रहता है। और थोड़ा सा शनि पर्वत दबा हुआ है तो ऐसे लोगों को ईएमआई यानी ब्याज तो भरना ही पड़ता है, इंटरेस्ट तो पे करना ही पड़ता है जीवन में, चाहे कितने भी संपन्न हो जाए, अगर ये दबा क्षेत्र होता है तो। और कंटिन्यू फेट लाइनें चल रही है तो बुढ़ापे तक इनकम जीवन में आती रहेगी। यहाँ पर देखें तो एक लाइन और दूसरी लाइन, ये लाइन का मतलब है चार तरह के लाभ मिल सकते हैं, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, अगर जॉब भी करता है व्यक्ति तो बड़े स्थान पर पहुंचता है और खुद का भी काम करता है तो बड़े स्तर का करता है। और या तो ससुराल पैसे वाला मिलता है या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। ये चार में से किसी को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। जुपिटर माउंट भी काफ़ी अच्छा है, एक लाइन चली, दो, और ये कंटिन्यू प्रोग्रेस की लाइन। ये जब मल्टीपल इनकम की ओर इशारा करती है, हॉरिजॉन्टल लाइन है, और ये वर्टिकल लाइन कंटिन्यू प्रोग्रेस की ओर इशारा जाता है। और <coughs> एंड में, सॉरी, एंड में बहुत सारी रेखा है, तो बुढ़ापे में सफलता, जीवन में <coughs> सॉरी अच्छी खासी इनको प्राप्त होने वाली है और इनके हाथ पर भी वो शो हो रहा है। तो कंटिन्यू प्रोग्रेस बना रहेगा, मल्टीपल इनकम होगी, पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा, धार्मिक बनेंगे, सेवाभावी बनेंगे। ये चारों लाभ देने वाली हॉरिजॉन्टल रेखाएं रहती है। अब अंदरूनी मंगल व्यवस्थित है और उंगलियां भी मोटी है, तो शरीर में एनर्जी अच्छी खासी होगी इनके। और भारी मंगल बहुत ज़्यादा अच्छा है। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा हिम्मती होते, संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करते, प्लस जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। तो ये सारे गुण इनमें होंगे। और चंद्र पर्वत पर देखे तो चंद्र पर्वत थोड़ा सा यहाँ पर हल्का सा दबा हुआ है, तो हो सकता है बातें करने का शौक ज़्यादा हो। और इतना अच्छा चंद्र पर्वत और जीवन रेखा से निकलने वाली रेखा है चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। जब इस तरह की रेखा होती तो व्यक्ति विदेश में सेटलमेंट करता ही है। और चंद्र पर्वत जिसका अच्छा होता है, अच्छा परचेसर होता है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी चीज़ें अच्छी लगती है, समझ और सोच जो होती है वो काफ़ी रिफाइंड होती है, नए नए काम करने का शौक होता है। तो ये सारे गुण इनको प्राप्त हुए। और सबसे बड़ा एडवांटेज तो इतना बड़ा मनी ट्रायंगल, जिस व्यक्ति के हाथ में इतना बड़ा मनी ट्रायंगल हो तो वो कई ज़्यादा लेवल में प्रोग्रेस करता है, काफ़ी संपन्नता पाता है। प्लस यहाँ पर स्टार भी है। तो ये सारे लक्षण इनमें अति, यानी एक बहुत अच्छे स्तर के बिजनेसमैन या बहुत बड़े स्तर पर ये पहुंचने की निशानी है।
हाँ, थोड़ा सा ओपन है, थोड़ा सा हल्का सा खर्च का पैमाना रहेगा, इससे अलावा कोई ज़्यादा माइनस पॉइंट नहीं है। शुक्र पर्वत भी देखे तो ये स्क्वायर दिख रहे, ये प्रॉपर्टी के योग दिखाते हैं और शुक्र पर्वत भी अच्छा है। शुक्र पर्वत अगर अच्छा होता है तो एक शरीर में अलग तरह की ऊर्जा होती है। सेकंड चीज, थोड़ी सी कामुक भावना देता है। तीसरी चीज, अच्छे कपड़े पहनते, अच्छी तरह से रहते, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा होता है, लग्जरी लाइफ जीने की तमन्ना होती है और जीते भी है। और इनका तो जुपिटर भी अच्छा है और साथ में शुक्र भी अच्छा है, तो दोनों प्लस पॉइंट है इनके हाथ में। तो हर तरह के सुख ऐसे लोगों को जीवन में प्राप्त होते हैं। अब इनकी हृदय रेखा को देखें तो शनि पर्वत से ही शुरुआत होकर ये सीधी जा रही है और थोड़ी सी डार्क है तो थोड़ी सी झंझटें जरूर जीवन में रहेगी। और ये चलकर एक लाइन, दो लाइन और तीन लाइन, ये माँ बाप का ख्याल रखने वाले लोग होते हैं। और जब शनि पर्वत से शुरुआत होती है तो व्यक्ति में तीन ही गुण होते हैं। आँख खोलते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ ध्यान जाता है। सेकंड चीज़ रहती है कामुकता, और तीसरी चीज़ रहती है कभी-कभी फिजिकल बनते यानी हाथ पैर उठाते। ये तीन ही लक्षण पाए जाते हैं। और बाकी हार्ट लाइन काफ़ी सुंदर है। सेम इसी तरह इनकी माइंड लाइन भी अति सुंदर है, पूरी अंदरूनी मंगल से निकल रही है और ये सीधी चलकर अप टू एंड तक जा रही है। जब अंदरूनी मंगल से शुरुआत होती है तो व्यक्ति प्लानिंग बहुत बनाता है और ज़्यादातर प्लानिंग दिमाग में रहते, इम्प्लीमेंट नहीं होते। और इतनी माइंड लाइन बड़ी हो तो बुद्धि कौशल से अपने जीवन में विकास करता ही है व्यक्ति। सेकंड चीज, कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करते ही रहते हैं, ये भी एक खासियत होती है। और हंड्रेड परसेंट बुद्धि चातुर्य इतना होता है कि उस बुद्धि का यूज करके जीवन में प्रोग्रेस करते हैं। तो ये एक एडवांटेज इनके हाथ में है। जीवन रेखा पर देखें तो थोड़ी थोड़ी राहु रेखा इनको जीवन में परेशान करती रही होगी। एक 23 के आसपास जीवन में राहु रेखा ने काटा और उसके छः साल पहले भी एक राहु रेखा ने इनको काटा था, तो उस पीरियड में भी कोई ना कोई तकलीफ इनको जीवन में आई होगी। उसके बाद 29 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है, उसके बाद एक 31 के आसपास, उसके बाद 33 पे छोटी सी है और 36 में थोड़ी सी बड़ी है, और उसके बाद 40 और उसके बीच में भी छोटी छोटी रेखाएं हैं।
फोर्टी के बाद एक छोटी सी रेखा फोर्टी वन, फोर्टी टू के आसपास भी है और फोर्टी थ्री के आसपास एक ऑफशूट जा रहा है। तो ये कोई ना कोई सफलता भी इनके जीवन में दिखा रहा है। और ये जीवन रेखा चलकर आगे मोटापा जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी थोड़ा मोटापा भी आते जाएगा इनके जीवन में। बाकी उसके बाद कोई ऐसी राहु रेखा इनको स्ट्रांगली काट नहीं रही है और ये ट्रायंगल भी बन रहा है और ये पीरियड होगा लगभग बुढ़ापे में अंदाजित साठ के आसपास, पचपन साठ के आसपास ये ट्रायंगल बन रहा है। तो ये प्रॉपर्टी अभी इनको अच्छी खासी दिलाएगा, दो से तीन प्रॉपर्टियाँ इनको प्राप्त होगी और ये जीवन रेखा चलकर चंद्र पर्वत की ओर टच कर रही है। अब हमने इनके एक पतला सा शुक्र वलय देखा और स्टार भी देखा। इस तरह की रेखा वाला व्यक्ति खाते पीते घर में जन्म लेता है, पर इस फोटोग्राफ में अगर मैं देखता हूँ तो धन रेखा कहीं ना कहीं चौड़ी होकर या कहीं ना कहीं हो सकता है संघर्ष भी रहा हो इस फोटोग्राफ के हिसाब से। और दूसरे फोटोग्राफ में देखे तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं था, इन्होंने जो एक दिन के बाद फोटोग्राफ देखा, पर इस फोटोग्राफ में ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा संघर्ष दिख ही रहा है। और ये पीरियड रहा होगा, एक कट लगा इनको उम्र लगभग 29 के आसपास या 28 के आसपास। उसके बाद एक 35 के आसपास कट है, एक 36 के आसपास है। एक धन रेखा यहाँ से निकलकर ऐसे जा रही है, ये विदेश से धन प्राप्ति की ओर या आया जैसा काम, यानी मारुति का सर्विस स्टेशन, नाम मारुति का, गाड़ी मारुति की, उस पर सर्विस देकर पैसा कमाना, या तो ऐसा कार्य जीवन में होता है या विदेश से धन प्राप्ति की। और एक रेखा और इनकी डेवलप हो रही है और ये आगे बढ़ रही है, और ये भी इसी तरह का काम या विदेश से धन प्राप्ति। और कई बार तो इस तरह की रेखा का कोई यूज़ ही नहीं होता, केवल पड़ी रहती है, और उस पर भी 42 के आसपास कट लग रहा है, तो कोई ना कोई आर्थिक नुकसान जाने के चांसेस है। सेकंड, यहाँ से 35 से इनकी और एक धन रेखा शुरुआत हुई और ये पूरी सूजन भरी है। अप टू यहाँ तक तो 40 तक तो काफ़ी उस पर टेंस है, पर धीरे धीरे सॉल्व होते होते एक 42 के आसपास कट है, यानी 42 में थोड़ा सा आर्थिक नुकसान इनको ज़्यादा जाएगा। 42 तक हल्की फुल्की भी सूजन बनी हुई है, 42 के बाद सूजन निकल गई है। यानी यहाँ पर क्या होता है, आदमी 10 लाख कमाया तो 12 लाख 15 लाख का खर्चा होता है इस तरह की, क्योंकि हाथ पॉजिटिव है, साइन अच्छी है, तो इनकम के स्रोत तो बनते हैं, पर कहीं ना कहीं एक्सपेंस के स्रोत ज़्यादा होते हैं, हमारे अपने दूर हो जाते हैं, हमें लोगों का साथ नहीं मिलता, इस तरह की कंडीशन जिसको हमने साथ दिया रहता है वही हमारा विरोधी बन जाता है। ये सारी चीज़ें इस तरह की जब सूजन भरी रेखा होती है तो क्रिएट होते हैं। एक चीज़ ये, और उसके बाद ये थोड़ी सी रेखा ओवरलैप हो रही है। ओवरलैप में भी व्यक्ति उतना विकास नहीं कर पाता जितना कहीं ना कहीं उसे बंधन लगता है, बंधन की फीलिंग आती है। उसके बाद देखें तो ये एक रेखा आकर ये लगभग उम्र 45 के आसपास ये कट कर रही है, तो ये भी थोड़ा सा आर्थिक नुकसान इनको दे सकती है, पर उसके बाद इनका जीवन अति उत्तम होते हुए दिख रहा है। कई माध्यमों से स्टेप बाय स्टेप पैसा आते रहेगा इनके पास, कई सारे स्रोत क्रिएट होंगे, स्टेप बाय स्टेप दो दो चार चार जगह से पैसा इनके जीवन में आएगा और बुढ़ापा अति सुंदर जाएगा। हाँ, उस पर एक कट जरूर लग रहा है, ये एक कट लगभग छप्पन के आसपास थोड़ा सा आर्थिक नुकसान देगा और ये कट 62 के आसपास थोड़ा सा नुकसान देगा। बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं, अप टू बुढ़ापे तक अच्छी खासी ग्रोथ होगी और ये पीरियड तो इनके लिए काफ़ी गोल्डन पीरियड होगा। 46 के बाद का पीरियड अति सुंदर जीवन में जाने वाला है। हाँ, 40 से लेकर 42 तक संघर्ष करते हुए दिखेंगे। उसके बाद बीच का जो दौर होगा उसमें कहीं ना कहीं ग्रोथ एक्सपेंस बढ़ेगा नहीं, पर ग्रोथ कहीं ना कहीं थोड़ी सी जैसे किसी ने जकड़ के रखा हो इस तरह की एहसास होगा। पर इस कट के बाद ये अच्छी खासी प्रोग्रेस अपने जीवन में करेंगे, अच्छी खासी। और ये सारे कट इतना नुकसान नहीं देते क्योंकि ये बहुत बड़ा मनी ट्रायंगल वाला हाथ है और ये बहुत बड़ा एडवांटेज इनको मिला हुआ है ये स्टार का। तो आशा रखता हूँ इन्होंने अपने हाथ को समझ लिया होगा और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।